अस्सलाम वालेकुम, dr faizan. देखिए, मैं अब तक तकरीबन 40 वीडियो बना चुका हूँ और हर वीडियो में कम से कम 2-3 कमेंट होते हैं जो कहते हैं प्लीज़ Braces पे वीडियो बना दें, तो आज बना देते हैं। अगर आपके दांत बहुत टेढ़े मेढ़े हैं या आपके दांतों के बीच में स्पेसेस बहुत ज़्यादा हैं या ऊपर वाले दांत जो हैं वो बहुत आगे निकले हुए हैं या नीचे वाले दांत बहुत आगे निकले हुए हैं या ओवरऑल आपको अपनी स्माइल नहीं पसंद, ये सब कुछ Braces से ठीक हो सकता है। काफ़ी लोगों में ये होता है कि उनके दांत तो बिल्कुल सीधे होते हैं लेकिन उनका जो जबड़ा है, जो जॉ है, वो बहुत आगे होता है या बहुत पीछे होता है। ये किसी चोट की वजह से भी हो सकता है या पैदाइशी भी हो सकता है। अगर ये ठीक नहीं करेंगे तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स और बढ़ सकते हैं आपके मुंह के अंदर। मिसाल के तौर पे अगर आपके जो दांत जो है वो टेढ़े मेढ़े तो उनकी सफाई जो है वो सही तरह नहीं हो सकती। जब सफाई सही तरह नहीं होगी तो कीड़ा लग सकता है, आपके मसूड़े सूज सकते हैं और बाद में दांत भी निकल सकता है। अब क्योंकि दांत सही तरह मिल नहीं रहे हैं तो आपको बोलने में और खाने में मुश्किलात हो सकती हैं, आपके जबड़े में दर्द हो सकता है और आपके दांत जो है वो घिस सकते हैं। आपका जो dentist है वो आपसे हेल्थ के सवाल पूछेगा, आपके एग्जाम करेगा, आपके दांतों का नाप लेगा, आपके एक्सरेज लेगा, आपकी तस्वीरें लेगा और फिर सब कुछ जब उसके पास पहुंच जाएगा तब वो उसको स्टडी करेगा और फिर आपको बताएगा कि आपके लिए बेस्ट ट्रीटमेंट प्लान क्या है। व्हाट्सएप या Instagram पे एक तस्वीर भेजने से डॉक्टर को ये नहीं बता सकता वो कि आपका ट्रीटमेंट क्या है। कुछ केसेस के अंदर रिमूवेबल रिटेनर जो एक लग जाता है और निकल जाता है और आपको कुछ घंटे के लिए दिन में पहनना होता है, उसी से दांत सीधे हो जाते हैं। कुछ लोगों के इतना सिवियर केस होता है कि उनका जबड़ा बहुत आगे होता है तो सर्जरी करनी पड़ती है ताकि जबड़े को छोटा करें। ज़्यादातर लोगों के अंदर नॉर्मल Braces से दांत ठीक हो जाते हैं। Braces के जरिए आपके दांतों को सही पोजीशन में लाया जा सकता है। इसके 2-3 फायदे हैं। एक फ़ायदा ये कि क्योंकि वो सही पोजीशन में आ गए तो वो देखने में अच्छे लग रहे हैं। दूसरा, अब वो क्योंकि सीधे हो गए तो उनकी सफाई ज़्यादा अच्छी तरह हो सकती है तो दांत ख़राब होने के चांसेस कम हो गए। तीसरा, अब क्योंकि सारे दांत सही तरह मिल रहे हैं तो आप जब खाएंगे तो बहुत अच्छी तरह खा सकते हैं क्योंकि आप सब दांतों पे प्रेशर पड़ रहा है, सिर्फ एक या दो पे नहीं पड़ रहा। Braces कई किस्म के आते हैं, मेटल वाले भी आते हैं, दांत के रंग वाले भी आते हैं, दांतों के अंदर वाली साइड पे लगने वाले भी आते हैं और ट्रांसपेरेंट भी आते हैं। आपके लिए कौन सा बेहतर है ये आपको dentist आपको बताएगा। Braces काम किस तरह करते हैं? आपके दांतों के ऊपर ब्रैकेट्स लगते हैं और वो एक तार से जुड़े हुए होते हैं। जो dentist है वो तार को टाइट करता है, तो जो टाइट तार है वो दांतों को खींच रही होती है जब तक वो सही पोजीशन में नहीं आ जाते। कुछ सिवियर केसेस में सिर्फ इस तार से काम नहीं होगा तो dentist आपको घर पे पहनने के लिए एक और डिवाइस देगा जो कि मुंह के बाहर लगती है। ये सवाल हर बंदा पूछता है और इसी की वजह से सोचता है कि यार Braces लगाऊं या नहीं लगाऊं, क्या दांत निकलवाने पड़ेंगे। देखिए, मैं आपको छोटी सी एग्जांपल देता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए कि दांत हम क्यों निकाल रहे हैं। शौक नहीं है हमें। मुंह के अंदर जो टोटल जगह है वो इतनी नहीं है कि सारे दांत सीधे सीधे अपनी जगह पे आ जाएं, इसलिए वो टेढ़े मेढ़े आते हैं जिसको जितनी जगह मिले। तो अगर हम चाह रहे हैं कि दांतों को सीधा करें जो कि ज़्यादा जगह लेंगे तो हमें कुछ दांतों को निकालना पड़ता है ताकि जगह मिले, ताकि बाकी दांत अपनी सीधी जगह पे आ जाएं। ये ट्रीटमेंट कितनी लंबी है? देखिए, हर इंसान अलग है तो हर इंसान में अलग टाइम लगता है, क्योंकि डिपेंड करता है कि हर इंसान का केस कितना डिफिकल्ट है, कितनी मुंह में जगह है, कितनी नहीं है, और dentist की इंस्ट्रक्शन जो है वो कितनी अच्छी तरह फॉलो करता है पेशेंट। अमूमन एक से तीन साल लगते हैं इस ट्रीटमेंट को मुकम्मल होने में। जब आपके Braces उतर जाएंगे तो वो आपको एक रिटेनर देगा जो आपको छः महीने के लिए हर वक्त पहनना होगा और उसके बाद कहेगा कि ये कुछ सालों के लिए सिर्फ सोते हुए पहने। इस पूरी ट्रीटमेंट के दौरान तकरीबन हर महीने dentist आपको एक दफ़ा ज़रूर देखेगा। वो इसलिए देखेगा कि जो आपको तार बांधी हुई आपके दांतों में कि अगर दांत को यहाँ से यहाँ लाना है तो उस पहली तार ने यहाँ से यहाँ लेके आ गई, अब ये तार यूजलेस हो गई है, वो तार चेंज कर देगा, रबर बैंड चेंज कर देगा, नहीं लगाएगा ताकि दांतों पर टेंशन रहे, ताकि अब दांत यहाँ से यहाँ आए। फिर अगली अपॉइंटमेंट फिर चेंज करेगा ताकि आगे आए, क्योंकि वो ढीली हो जाती है तार। और अगर सफाई की ज़रूरत है तो वो, वो भी कर देगा। क्या Braces के ट्रीटमेंट में दर्द होता है? देखिए जो ब्रैकेट्स लगे हुए हैं और आपकी जो वायर लगी हुई है वो कभी कभार गम या लिप को इरिटेट कर सकती है। और आपकी जब ट्रीटमेंट स्टार्ट होती है या हर अपॉइंटमेंट पे जब वो नई वायर को लगाता है या वायर को टाइट करता है तो एक दो तीन दिन के लिए दर्द हो सकता है थोड़ा बहुत, जो कि आराम से पेनाडोल या कोई भी पेन किलर से कंट्रोल हो जाता है और फिर आपको आदत हो जाती है। Braces के ट्रीटमेंट कराने का जो बेस्ट टाइम है वो है बचपन में, क्योंकि बोन्स ग्रो कर रही होती हैं, लेकिन बड़े भी करा सकते हैं। फ़र्क सिर्फ ये है कि जो बड़ों की बोन्स हैं वो ग्रो नहीं कर रही, जो कुछ ट्रीटमेंट्स के टाइम लंबे हो जाते हैं। क्या Braces कराने के कोई साइड इफेक्ट हैं, कोई दांत डैमेज हो सकते हैं? देखिए आपका जो दांत है वो हड्डी के अंदर मूव करता है, तो जो उसकी जड़ है वो ट्रीटमेंट के दौरान थोड़ी सी ट्रिम हो सकती है या शॉर्ट हो सकती है, कोई खास फर्क नहीं पड़ता, आपके दांत फिर भी हेल्दी रहते हैं। ज़ाहिर है अगर आपकी ट्रीटमेंट सही नहीं होगी तो आपके दांत, आपके मसूड़े, आपकी हड्डी परमानेंट हमेशा के लिए डैमेज हो सकते हैं। एक ट्रेंड एक्सपीरियंस dentist या इस चीज़ का स्पेशलिस्ट ये होने नहीं देगा। क्योंकि आपके मुंह के अंदर काफ़ी कुछ लगा हुआ है तो खाना फंसने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं और फंसता भी है। तो आपको हर खाने के बाद अच्छी तरह मुंह के अंदर से सब कुछ निकाल के साफ़ करना पड़ेगा, वरना कीड़े लगने के चांसेस, कैविटी के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। और क्योंकि आप हर दफ़ा साफ़ कर रहे हैं और मुंह में चीज़ें लगी हुई हैं, मेटल वगैरह, आपको आराम से साफ़ करना पड़ता है, ये ना हो कि ये जो लगाया हुआ है यही टूट जाए। तो आपको हार्ड चीज़ें अवॉइड करनी है खाना, आपको स्टिकी चीज़ें अवॉइड करें खाना। जब Braces आपके उतर जाएंगे तो dentist आपके दांतों की अच्छी तरह सफाई कर देगा। हो सकता है आपकी अकल दाढ़ उस वक्त निकल रहे हो दांत, अकल दाढ़ जब निकलता है वो काफ़ी दफ़ा साथ वाले दांतों को धक्का देता है तो वो टेढ़े करने के चांसेस होते हैं। अभी तो इतने इतने साल लगा के दांत सीधे करवाएं फिर उनकी वजह से टेढ़े हो जाएंगे, तो वो आपको एडवाइस करेगा कि अकल दाढ़ अगर निकल रही है और वो तंग करेगी तो वो हो सकता है आपको एडवाइस करे कि वो निकलवा दें। घर जाने से पहले dentist आपको एक रिटेनर देगा। रिटेनर वो चीज़ है जो आपके दांतों को जो नई पोजीशन मिली है उनको बरकरार रखने में मदद देगा। दो किस्म के आते हैं रिटेनर, एक आता है फिक्स्ड, एक आता है रिमूवेबल। फिक्स्ड वाला जो है वो दांतों के पीछे वाली साइड पर लगती पतली सी वायर। रिमूवेबल दो तरह के आते हैं, एक आगे वायर जा रही होती है और एक होता है ट्रांसपेरेंट सा। क्या ये ट्रीटमेंट परमानेंट है? क्योंकि मैंने तो सुना था कि किसी ने Braces लगाए थे और उसके दांत बांधे फिर टेढ़े हो गए थे। मैं आपको समझाता हूँ क्यों है। देखिए Braces की ट्रीटमेंट का मकसद ही होता है कि दांत को खींच के एक नई पोजीशन में ले आए जो कि स्टेबल हो, लेकिन ये पूरी तरह स्टेबल नहीं होता। जब आप तार निकालते हैं वापस, जो खींच के लेके आई है इसको, दांत अपने ओरिजिनल पोजीशन में वापस जाने की कोशिश करता है। इसीलिए रिटेनर पहनने को कहते हैं तब तक जब तक ये पूरी तरह यहाँ सेटल नहीं हो जाता। लोग क्योंकि पक चुके होते हैं एक से दो साल ट्रीटमेंट के दौरान, और जो उनको रिटेनर मिलता है वो रिमूवेबल होता है तो वो पहनते ही नहीं है और दांत जब वापस जाना चाह रहा है फिर टेढ़ा हो जाता है। Braces के ज़रिए आपके दांत, आपकी बाइट, आपकी स्माइल सब कुछ ठीक हो सकता है, लेकिन इस ट्रीटमेंट के सारे पहलू पहले आप अपने dentist के साथ डिस्कस कर लें। हो सकता है आप इसके कैंडिडेट हो ही नहीं, हो सकता है आपका एक छोटा सा प्रॉब्लम हो जो braces के ज़रिए नहीं, किसी और ट्रीटमेंट जो कि छोटी सी है उसके ज़रिए आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाए। लेकिन अगर dentist ने कहा है कि आपको braces लगेंगे, मैं आपको अभी बता दूं ये ट्रीटमेंट सक्सेसफुल है, बहुत सक्सेसफुल है, अगर आप कमिटेड रहेंगे और जो इंस्ट्रक्शन dentist कहेगा वो फॉलो करेंगे और सारी अपॉइंटमेंट्स पे पहुंचेंगे, वरना ट्रीटमेंट में बहुत लंबा टाइम लग जाएगा। Orthodontic Treatment कौन कर सकता है? जनरल dentist भी कर सकता है और ऑर्थोडोंटिस्ट भी कर सकता है। ऑर्थोडोंटिस्ट इस चीज़ के स्पेशलिस्ट को कहते हैं। तो जो नॉर्मल से मॉडरेट केसेस होते हैं वो जनरल dentist भी कर सकता है अगर एक्सपीरियंस्ड हो, और जो सिवियर केसेस हैं वो यूजली ऑर्थोडोंटिस्ट देखता है। हर इंसान परफेक्ट स्माइल के साथ पैदा नहीं होता, लेकिन ट्रीटमेंट के जरिए एक खूबसूरत और हेल्दी स्माइल आप हासिल कर सकते हैं। अगर वीडियो हेल्पफुल लगी तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं और दूसरों के साथ शेयर करें। Youtube पर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.